हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे Teach Coders चैनल पर। तो कुछ पिछले सीरीज में हम लोग पेज को क्रिएट करना, पेज को एडिट करना, पेज को डिलीट करना सीखे थे और सीके एडिटर भी देखे थे, जो कि हम लोग अपने टेक्स्ट एरिया में इम्प्लीमेंट किए थे, ठीक है। तो जो कि ये सारे काम क्या है, हमारा बैकएंड का काम है। तो सबसे पहले तो इसे रन करते हैं, N O D node M O N node mon, ठीक है, नोड मॉन एंटर करते हैं, ये हमारा 300 पोर्ट पे रन हो गया, ओके। उसके बाद चलते हैं अपने ब्राउज़र पे। तो यहाँ पे ब्राउज़र पे देखिए लोकल होस्ट कॉलन 300 एडमिन, यहाँ से जो हमारा सेक्शन है जो बैकएंड का काम है, ठीक है। और फ्रंट एंड का काम हमारा होगा, ये होगा लोकल होस्ट कॉलन 300। यहाँ पे जो दिखेगा, जो, जो भी हम डेटा दिखाएंगे ये फ्रंट एंड काम, काम होगा, जो कि हम ऑलरेडी पेज बना चुके हैं। ताकि यहाँ पे 150 पेज आ रहा है, ठीक है, नेविगेशन पेज। जबकि हम इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए इसमें कितने आ रहे हैं, 3 पेज आ रहे हैं, ठीक है, 3 पेज आ रहे हैं। तो इस पे इस सीरीज में हम लोग नंबर ऑफ कितने पेज हैं, मतलब पेज के नंबर को काउंट करना सीखेंगे और यहाँ पे डिस्प्ले कराएंगे कि कितने हमारा पेज है उसके नंबर को हम डिस्प्ले कराएंगे। तो चलिए चलते हैं हम अपने एडिटर पे। तो हमारा ये पेज डॉट जे पे चलते हैं सबसे पहले, ठीक है। और हमारा एक मिनट, बैकएंड हमारा कहाँ, सॉरी, ये हमारा ये देखिए पेज डॉट जे एस पे आते हैं, ठीक। और कंसोल डॉट लॉग है, इसको कमेंट कर देते हैं। तो इसको कमेंट कर दिया, सेव करते हैं और ये रन हो गया, ठीक है। तो देखिए हमें इसे नंबर को काउंट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमारा पेज पे नहीं है, देखिए एडमिन, एडमिन के राउट पे हमें काम करना पड़ेगा, क्योंकि एडमिन के राउट देखिए इसी पे हम एडमिन फाइल्स, मतलब कि जो हमारा यहाँ एडमिन का व्यू जो, जो दिख रहा है हमारा, इसका राउट का, राउट का फाइल क्या है, ये देखिए यही फाइल है एडमिन डॉट जे एस, जिसमें हम क्या किए हैं, राउटर डॉट गेट Method का यूज किया और इसमें रिस्पॉन्स डॉट रेंडर के हेल्प से इस फाइल को एक्सेस किए एडमिन डैश फाइल, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या करेंगे हम, ये पेजेस के में देखिए जो मॉडल, मॉडल को यूज किए हैं पेज को क्रिएट करने के लिए, ठीक है, यानी कि पेज के कलेक्शन को क्रिएट करने के लिए पेज मॉडल का यूज किए हैं। ऑलरेडी हम मॉडल में इसमें बना चुके थे, ये देखिए पेज मॉडल, ठीक है। यहाँ पे मेरा कर्सर देख रहे होंगे तो पेज मॉडल के नाम से बना है। इसी को हम जो यहाँ पे इंपोर्ट किए हैं तो इसी को कॉपी कर लेते हैं और इसको यहाँ पे हम कर देते हैं पेस्ट, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, पेज मॉडल Page model dot find, okay, dot find round braces और उसके बाद करली ब्रेसेस। यहाँ पे क्या करेंगे, काउंट करने के लिए उसके कितने पेज हैं हैं इस यहाँ पे, इस एक क्लिक, एक सेकंड के लिए क्लिक करते हैं। यहाँ पे कितने पेज है उसको काउंट करने के लिए यहाँ पे एक Method होता है, यहाँ पे डॉट काउंट करेंगे। क्या करेंगे, dot C O U N T count, ठीक, ये हो जाएगा। मतलब इसमें हमारा आ, सारे पेज के जितने आ, पेज क्रिएट है उसको काउंट करके दे देगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे then then round braces और करली ब्रेसेस इस टाइप से करते हैं। उसके बाद इस टाइप से करेंगे और इसको यहाँ पे, ठीक है, और इसमें हम x की वैल्यू भेज देते हैं, ठीक। उसके बाद यहाँ पे डॉट कैच भी लगा देते हैं, अगर कुछ एरर होगा तो एरर भी दे देगा, ओके। और एक काम करते हैं, x को हम प्रिंट करा करके कंसोल में यहीं पे आपको दिखाते हैं कि देखिए हमें क्या देगा, ठीक है। कंसोल, कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पे हम कर देते हैं x, सेव करते हैं और इस यहाँ पे हम चलते हैं एडमिन पे, ऑल पेजेस पे, सॉरी एडमिन पे आना पड़ेगा, एडमिन पे आते हैं, ओके। अब इस पर इंटर कर दिए, देखिए यहाँ पे हमें थ्री काउंट, यहाँ पे थ्री नंबर ऑफ थ्री, यहाँ पे देखिए मेरा कर्सर देख रहे होंगे तो नंबर ऑफ थ्री दे दिया है, ठीक है। तो इसको हम इजली अब एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। तो हमारा पेज आ, ये कहाँ पे है, एडमिन डैश फाइल, जो कि हमारा व्यूज के अंदर होगा। व्यूज के अंदर बैकएंड के नाम से एक फोल्डर बनाए होंगे हम। ये देखिए बैकएंड के नाम से एक फोल्डर बना हुआ है और ये देखिए एडमिन डैश फाइल के नाम से एक बना हुआ है, ठीक है। तो इसमें हमारा ये डेढ़ सौ, ये वन फिफ्टी है। यहीं पे हम इसको इस टाइप से यूज कर लेंगे, percentage less than percentage minus और एक्स और परसेंटेज और इस टाइप से कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पे माइनस देना पड़ेगा, देखते हैं क्या मिलता है हमें। रिफ्रेश करते हैं, ये देखिए थ्री पेज मिल गया। इसी टाइप से हम एक पेज और ऐड करके दिखाते हैं, ऑल पेजेज, ठीक है। अभी हमारा सर्विस अबाउट अस, एक अबाउट अस के नाम से एक पेज बना देते हैं, ऐड मोर पेज, यहाँ पे about, about dot H T M L, ठीक है। और यहाँ पे कर देंगे अबाउट अस और पेज टाइटल भी यही डाल देते हैं, मेटा भी यही डाल देते हैं, इसको भी यही डाल देते हैं, एच वन यही डाल देते हैं, इमेज कुछ भी ले लेते हैं, चलिए कुछ भी ले लेते हैं, ठीक है। और इसमें हम कुछ टेक्स्ट को डालना चाहते हैं इसलिए हम इसको टाइप कर दिए और इसको ओपन करते हैं और इसको कॉपी एंड पेस्ट, पेस्ट कर दिए, सबमिट करते हैं। ये देखिए ये हमारा यहाँ पे पेज बन गया और यहाँ पे चल करके देखते हैं, इस पेज पे ये देखिए नंबर ऑफ फोर हो गया, ठीक है। तो ये हमारा पेज डायनेमिक पेज को दिखा रहा है कि नंबर ऑफ कितना पेज है, ठीक है। तो आई होप कि ये सारे आपको समझ में आ गया होगा। इसमें किए कुछ नहीं है, सिर्फ जैसे आप फाइंड करते हैं उसी टाइप से करते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखिए पेज मॉडल डॉट फाइंड किए हैं, उसके बाद डॉट काउंट लगा दिए, बस इतना एक नया किए हैं, ठीक। बाकी जैसे ऑलरेडी हम लोग किए ही हैं। तो आई होप कि ये सारे कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा। तो नेक्स्ट सीरीज में हम लोग यही करेंगे कि जो ये चार पेज बनाए हैं तो ये चारों पेज को हम लुक फ्रंट एंड के रूप में देखेंगे, ठीक है। तो फ्रंट एंड के रूप में हमारा जैसे कि यहाँ पे है तो यहाँ पे हम इंडेक्स के पेज बनाएंगे, उसके बाद इसका नेविगेशन होगा, home, about us, contact us, ये सारे पेज होगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
किन्हीं को टॉपिक से कोई रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो या डाउट हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट डालेंगे, ताकि आपके डाउट या क्वेश्चन को अच्छे से हम क्लियर कर सकें। दोस्तों हमारे चैनल को सपोर्ट करने के लिए प्लीज़ आप लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे, शेयर करेंगे और सब्सक्राइब करेंगे, जिससे हमारा मनोबल बढ़ते रहेगा और आपको ये लिए रिसर्च करके एक एक अच्छे से अच्छे टॉपिक पे हम वीडियो लाते रहेंगे, जिससे आपका करियर डेवलप होते रहेगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।